NCB ने अपना काम शुरू कर दिया है। छह ड्रग Peddlers को पकड़ा है। Rhea से इनका संबंध है? जी हाँ, छह ड्रग Peddlers, कल दो और आज चार। NCB मुंबई आ चुकी है, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो, और Rhea की ड्रग चैट के बाद एक बड़ा खुलासा हुआ है कि बॉलीवुड नगरी में ड्रग जो है फ्री फ्लोइंग है। बॉलीवुड की पार्टीज़ में ड्रग का खुलकर इस्तेमाल किया जाता है। लॉकडाउन के दौरान बहुत सारे ड्रग्स का ज़खीरा, ड्रग्स का सेल बढ़ा है। इस तरह की इंफॉर्मेशन NCB को मिली है। ऐसे में मुंबई आकर के NCB Rhea चक्रवर्ती, सुशांत सिंह राजपूत के केस के साथ साथ और तमाम चीज़ों को भी खंगालेगी। जैसा कि कंगना ने बहुत सारे खुलासे किए हैं कि बॉलीवुड में ड्रग बड़े आराम से पार्टियों में इस्तेमाल किया जाता है, सड़क पर खड़े हुए लोग बेचते हैं और वहाँ से लोग खरीदते हैं। बॉलीवुड के लोग तो खरीदते ही हैं, पर आम जनता, आम लोग, सस्ती चीज़ें भी मिलती हैं। बच्चे, टीनेजर्स, ये नशा का इस्तेमाल करके वो और डिप्रेशन का शिकार होते हैं, परेशानी का शिकार होते हैं और एक बार इसकी लत पड़ जाती है तो बाहर निकल नहीं पाते। <clears throat> अगर ये बैंड ड्रग्स आसानी से अवेलेबल होते हैं तो इनको रोकने की जिम्मेदारी किसकी है? स्थानीय प्रशासन की, जो पूरी नहीं हुई है। पर ये मुंबई नहीं, पूरे देश भर में यही हाल है। सभी जगहों पर बैंड चीज़ें मिलती हैं। इसीलिए आ, हमेशा इस बात पे सवाल उठाया जाता है किस चीज़ को बैन करना चाहिए, किस चीज़ को बैन नहीं करना चाहिए, क्योंकि बैन करने पर शायद सेंसेशनलाइजेशन होता है और बहुत ज़्यादा चीज़ें गलत दिशा में जाती है। रेगुलेशन बेटर होता है, ऐसी बहुत लोगों की राय। खैर वो एक अलग मुद्दा है, हम कभी उस पर चर्चा करेंगे। लेकिन NCB ने छः लोगों को Giraftar किया है बांद्रा से और उसके आसपास से, जो मुंबई में बड़ी बड़ी पार्टीज़ में ड्रग सप्लाई करते थे, बॉलीवुड पार्टीज़ में। इन सब का रिश्ता बॉलीवुड के पार्टीज़ से है। बॉलीवुड की पार्टीज़ में ये ड्रग सप्लाई किया करते थे और इन सब लोगों ने कन्फेस किया है। छः लोगों को Giraftar किया है। क्या इनका Rhea से Connection है? सुशांत सिंह राजपूत के केस से कुछ Connection है? इस पर NCB पूछताछ कर रही है। बने रहिए हमारे साथ, लगातार खबरों का सिलसिला जारी है।